जैसा कि लास्ट एपिसोड में हमने देखा कि हाओशान अब उस रियलिम से वापस आ गया है और वो अब मेडिटेशन करने लगता है। हालांकि अब हाओशान के पास हाउवे वापस आ गया है, लेकिन उसके वेपन्स और इक्विपमेंट उस रियलम के अंदर लड़ते हुए टूट गए हैं। वहीं दूसरी तरफ यांग वेंजाओ के पास अभी अभी अपनी स्पिरिट फर्नेस है और उसका माउंट भी काफी सही कंडीशन में है। अब जब उससे मैच हो उससे पहले मुझे अपने इक्विपमेंट्स ठीक करने ही होंगे, राइट वेपन ढूंढना होगा और नई स्किल सीखनी होंगी। वो अपने रिंग्स के अंदर जाकर नई स्किल्स खोजने लगता है और फिर कुछ समय बाद टीचर ये हुआ के साथ टूर्नामेंट में जाने लगता है। हाओशान की अपीयरेंस अब बदल गई है क्योंकि काय ने उसे नए कपड़े गिफ्ट किए हैं जिसमें वो काफी अच्छा लग रहा है, इसलिए आसपास खड़ी लड़कियां उस पर मोहित होने लगती हैं। टीचर ये हुआ कहता है कि इतने अच्छे कपड़े तो मेरे पास भी नहीं है, जिस पर हाओशान शर्माते हुए कहता है कि आज सुबह ही काय ने ये मुझे भेजा है, जिस पर ये हुआ मजाक करते हुए कहता है कि अब समझा कि इतने फिट कैसे आ रहे हैं ये कपड़े तुम्हें। ऐसी बात सुनकर हाओशान शर्म से लाल होकर कहता है कि जैसा आप सोच रहे हो वैसा हमारे बीच कुछ नहीं हुआ है, वो तो बस उसने अंदाजे से मेरे नाप के कपड़े भेज दिए। ये हुआ हंसते हुए कहता है कि चलो अब गेम पर फोकस करो, आज डेमन हंटिंग ट्रायल्स का फोर्थ डे है और पहला मैच हाओशान और हुआंग यी के बीच होना है। मैच शुरू होने ही वाला है, लेकिन वहाँ एक एल्डर जिसका नाम लाउरेन है उसकी सीट खाली है और बाकी एल्डर जब बात करते हैं कि वो अभी तक क्यों नहीं है तो वो अचानक आ जाता है और कहता है कि उसे देर हो गई क्योंकि उसे कल रात अचानक से बॉर्डर पर भागना पड़ा क्योंकि वहाँ बहुत सारे Demons आ गए थे। उसने वहाँ बहुत से Demons को मारा, लेकिन शायद बॉर्डर पर सिचुएशन भारी है। लगता है जब गेम ओवर हो जाएगा तब इन बच्चों को तुरंत वॉर में जाना पड़ेगा। अब रेफरी मैच शुरू करता है और दोनों अपने अपने वेपन्स बाहर निकालते हैं, लेकिन हुआंग हाओशान की टूटी हुई शील्ड देखता है और हुआंग मैच रोककर हाओशान से कहता है कि मुझे तुम्हारी शील्ड ठीक करने दो। रेफरी ये सुनकर हैरान है और वो हुआंग से पूछता है कि अभी हाओशान तुम्हारा ओपोनेंट है, क्या तुम श्योर हो कि तुम सच में इसकी शील्ड फिक्स करना चाहते हो? जिस पर हुआंग कहता है कि मैं किसी कमजोर का एडवांटेज उठाकर उससे नहीं जीतना चाहता। हाओशान उसे धन्यवाद कहता है और बोलता है कि शील्ड को फिक्स करने में तुम्हारी बहुत ज्यादा स्पिरिचुअल पावर कंज्यूम हो जाएगी, जिस पर वो कहता है कि मेरे पास पहले ही तुमसे बहुत ज्यादा स्पिरिचुअल पावर है, इसलिए तुम चिंता मत करो, हम आखिर में एक ही सेना में भर्ती होने वाले हैं, इसलिए हमें एक दूसरे की मदद करनी चाहिए। जिस पर रेफरी उसे रोकते हुए कहता है कि अब फाइट शुरू होगा और फाइट के बीच में तुम ऐसा कुछ नहीं कर सकते, अभी तुम राइवल हो और एक दूसरे को दुश्मनों की तरह ट्रीट करो। वो फिर उसकी शील्ड मैच के बाद फिक्स करने के लिए एग्री हो जाता है और फिर उन दोनों के बीच मैच होता है। ये फिफ्थ रैंक का वॉरियर है जो कि बहुत स्ट्रॉन्ग है। हाओशान ने क्योंकि बहुत ज्यादा हैवी फाइट की थी और बहुत ज्यादा एक्सिलस खाए थे, इसलिए उसको कुछ साइड इफेक्ट्स भी हुए हैं और अब उसकी स्पिरिचुअल पावर आधे से भी थोड़ी कम है। इस कंपटीशन को जीतने के लिए उसे जल्द से उसे हराना होगा। अब उन दोनों में फाइट शुरू हो जाती है और हाओशान उसकी तरफ उस पर अटैक करने के लिए बढ़ रहा है, लेकिन वो उसे अपने पूरे ऑरे से ही दूर रिपेल करके फेंक देता है। ये कैसा मैजिक है ये हाओशान को समझ नहीं आया, लेकिन तभी एक असासिन कहता है कि ये सेम सेक्स रिपल्जन है, ये सुनकर असैसिन टू हैरान हो जाती है कि क्या फिर ये मैजिक गर्ल्स पर काम नहीं करेगा, जिस पर वो उसे सर पर मारते हुए कहता है कि पागल, ये मैजिक मैजिटेक्स रिपल्शन का यूज करके ओपोनेंट को दूर फेंकता है, ना कि जो तुम सोच रहे हो वैसा कुछ। हाओशन सोचता है कि अभी तो मैं इसके पास नहीं जा सकता इस रिपल्शन की वजह से, और ये फॉर्मेशन अब पंद्रह मिनट और रहने वाली है, मुझे उसकी ये फॉर्मेशन तोड़नी ही होगी। वो किलर स्लैश से उसकी फॉर्मेशन पर दूर से ही हमला करता है, लेकिन वो अर्थ कार्ड का यूज करके वहाँ चट्टान बना देता है, जिस वजह से वो अटैक चट्टानों से टकराकर खत्म हो जाता है। हाओशन तुरंत एंजेलिक ब्लेसिंग का यूज करके उसके पास जाने लगता है। एंजेलिक ब्लेसिंग्स की वजह से उस पर कुछ समय के लिए रिपल्शन का कोई असर नहीं होगा, लेकिन वो फिर से वहाँ अर्थ कार्ड का यूज करके चट्टान बना देता है, जिससे फिर से हाओशन आगे नहीं बढ़ पाता। हाओशन अब चट्टान को तोड़ते हुए आगे बढ़ रहा है, लेकिन वो इस भूल भुलैया में चट्टान क्रिएट करता है कि हाओशन समझ ही नहीं पाता कि उसे आगे कहाँ से जाना चाहिए, और इस वजह से यही सोचते सोचते उसकी एंजेलिक फॉर्मेशन खत्म हो जाती है और वो फिर से बाहर धकेल दिया जाता है। हाओशन उस पर अपनी फुल स्ट्रेंथ का यूज करके हमला करता है और वो शील्ड से अब बचने की कोशिश करता है, लेकिन वो वहाँ से गायब हो चुका है और हाओशन के तुरंत पीछे आकर खड़ा हो जाता है। हाओशन को उसे जल्दी से हराना होगा क्योंकि उसकी स्पिरिचुअल पावर बहुत ही कम हो रही है, इसलिए वो सेक्रेड स्पिरिट गेनलिक फर्नेस का यूज करता है और उसे अपनी फॉर्मेशन में बांध देता है और फिर हाओशन उसके पास आकर अपनी तलवार से उस पर अटैक करने लगता है, लेकिन तभी वो अपने पेट पार्टनर को बाहर निकालता है और वो हाओशन को धक्का देकर हुआंग को बचा लेता है। ये असल में एलिमेंटल स्पिरिट फर्नेस है, ये बहुत ज्यादा रेयरेस्ट ट्रेजर है और इसने ये रेगिस्तान में अलग अलग जगह गड्ढा खोद कर हासिल किया है। अब हाओशन का इससे लड़ना ऐसा है जैसे वो फिफ्थ लेवल रैंक के दो मैजिशियन से फाइट कर रहा हो। एलिमेंटल स्पिरिट फर्नेस अपने असली रूप में आ जाता है और इस अर्थ जायंट को देखकर सब बहुत ज्यादा हैरान है। वो हाओशन को पंच मारता है और हाओशन उससे बाल बाल बचता है। अर्थ जायंट हाओशन से लड़ रहा है और पीछे हुआ अपनी स्पेल कास्ट कर रहा है ताकि वो फाइनल ब्लो में हाओशन को हरा सके, इसलिए हाओशन को जल्द से जल्द इस अर्थ जायंट का कुछ करना होगा और इसलिए वो तुरंत अर्थ जायंट से लड़ने लगता है और उसको हराने लगता है और फिर वो अपने छोटे रूप में आकर वापस हुआंग के पास चला जाता है, लेकिन उसकी स्पेल अब पूरी हो चुकी थी और वो एक पोर्टल खोलकर बहुत बड़ी सूरज जैसी हाई एनर्जी वाली चीज उस पर गिराने लगता है। इससे उसको भी बहुत कष्ट हो रहा था क्योंकि ये उसका अभी तक का बेस्ट मैजिक है और हाओशन अब नहीं बचने वाला है। रेफरी का मन करता है कि काश हाओशन जल्दी से हार मान ले, क्योंकि अगर उसको ये अटैक लग गया तो वो काफी ज्यादा घायल हो जाएगा, लेकिन हाओशन हार नहीं मानता और वो हाओवे को समन करता है। इतने छोटे से बीस्ट को देखकर सब हैरान है और सोचने लगते हैं कि क्या ये इतने बड़े अटैक को झेल पाएगा, लेकिन ये सिक्स लेवल का मैजिक बीस्ट है, इसलिए सब हैरान भी हैं।
अब हाउए और हाओशान एक साथ फायर ऑफ लाइट का यूज करते हैं और वहाँ वो फायर का बहुत बड़ा वर्लपूल क्रिएट करते हैं, जिससे उसका अटैक अब खत्म हो जाता है और वहाँ बहुत बड़ा ब्लास्ट होता है, जिससे हुआंग दूर जाकर गिरता है। और अब हाओशान हुआंग के ऊपर अपनी तलवार तान देता है और रेफरी हाओशान की जीत अनाउंस करता है। हाओशान उसको खड़ा करने के लिए अपना हाथ देता है और वो खुश होकर अपनी हार एक्सेप्ट करके खड़ा होता है। हाओशान को जीतता देख सभी असासिन काफी खुश होते हैं क्योंकि उनका जीजा जीत गया है। एल्डर्स को भी इस मैच में काफी मजा आया है और हाउए भी काफी खुश है। लेकिन तभी वो देखता है कि नीचे एक क्रिस्टल पड़ा है और उसे भूख लगी है। वो नीचे जाकर उस क्रिस्टल को चाटकर खा जाता है और ये हुआंग देख लेता है और उसके पसीने छूट जाते हैं और वो काफी ज्यादा डर जाता है क्योंकि वो क्रिस्टल नहीं बल्कि उसका एलिमेंटल स्पिरिट फर्नेस यानी उसका पेट था। और फिर ये एपिसोड यहीं खत्म हो जाता है।